तो जैसा कि डेट शीट रिलीज हो चुका है, मुझे पता है कि तुम सभी लोगों में अभी एक डर का माहौल बन चुका है। एंड I know कि अभी तुम लोग में से काफ़ी लोग ऐसा सोच रहे होगे कि भैया अब प्रिपरेशन कैसे होगी, अब हम लोग ऐसा क्या करें कि जो हमारी प्रिपरेशन इतनी लो चल रही है या फिर हमने स्टार्ट भी नहीं करा है उसको कवर अप करें। देखो यार, अगर गिन के बताए तो हमारे पास अभी पूरे पूरे दो महीने बचे हैं from this day for your first exam, और दो महीने में पूरी की पूरी सिलेबस हमें कंप्लीट करनी है, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने हैं जितने हम लोग कर सकते हैं, और मैक्स टू मैक्स प्रैक्टिस करनी है to get the maximum result. अब देखो यार, सबसे पहले पता है क्या होता है, उन सभी बच्चों के लिए जिन बच्चों ने थोड़ा मोड़ा पढ़ लिया है और उन सभी बच्चों के लिए जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा है, वो सारे बच्चे जिन्होंने थोड़ा मोड़ा पढ़ लिया आपके लिए एक सरप्राइज है, ठीक है, आगे वीडियो में। लेकिन जिन्होंने थोड़ा कुछ भी नहीं पढ़ा है उनके लिए मैं बता दूं कि आप लोग एक छोटे से पैटर्न के साथ अभी चलने वाले हो अगले दो मंथ तक। ये बात को बिल्कुल ध्यान से रख लेना। These two month your study will be in phase one, two and three, जिसमें कि फेज वन में हमारा जो मेन टारगेट है वो है टू कंप्लीट आवर सिलेबस। अब बच्चे ये नहीं समझ पा रहे कि वो कौन सा हेल्दी टाइम है जब तक मैं अगर मैं सिलेबस कंप्लीट कर लेता हूं तो मैं एक स्कोर अचीव कर पाऊंगा जो मैं चाहता हूं। देखो यार, मैं तुमको एकदम क्लियर बता देता हूं, एक ऐसा टाइम जब तक मैं तुमको ये कवर अप करना चाहिए वो होगा तुम्हारा जनवरी थर्टी। मैं आपको बता दूं कि अभी आप लोगों के लिए डेट शीट जो आई है इससे आप लोगों को लग रहा होगा कि you have sufficient time, but the reality is कि अभी आपके वाइवा, प्रैक्टिकल्स और क्या-क्या चीज़ें स्टार्ट हो जाएंगी स्कूल में, प्री बोर्ड्स वगैरह, जिसके वजह से आपका बहुत सारा टाइम जो होगा वो किल हो रहा होगा, जिसके कारण आप लोगों का फ्लो बहुत बार टूटते रहेगा। जो फ्लो आप अभी अपना एक्सपेक्ट कर रहे हो कि मैं इस फ्लो के साथ आगे चला जाऊंगा, शायद वो फ्लो फॉलो ना हो पाए, जिसके वजह से आपकी जो पढ़ाई होगी वो फेज़ वन टू थ्री में होगी। And the phase one is that कि आपको आपकी पूरी सिलेबस जनवरी थर्टी तक एनी हाउ कंप्लीट करनी है, जिसमें कि आपको फेज़ टू का मिक्सचर लगाना है और आप उसमें वो सारे क्वेश्चन कर रहे होंगे जो आपके ncert बुक में अवेलेबल है और जो भी topic wise previous year question है। Sample papers will be the thing जो कि हम लोग जनवरी तीस के बाद छुएंगे, लेकिन उसके पहले तक हमें सारे ncert के क्वेश्चन करने हैं और सारे के सारे हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने हैं topic wise with completing the syllabus. और हाँ, वीडियो सॉल्यूशन, ये सब वीडियो जो है भैया कहाँ से देखना है, कौन से क्वेश्चन करने हैं, इसके लिए टेंशन मत लो, ये मैं अभी तुम्हें तुरंत बताता हूँ। लेकिन वो बच्चे जिन्होंने कुछ ना कुछ पढ़ लिया है और वो बच्चे जिन्होंने कुछ नहीं भी पढ़ा है, आप दोनों के लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी लेके आया हूं जो कि है Unacademy की तरफ से, और ये बिल्कुल फ्री है। इसका नाम है Unacademy all India mock test, जिसमें कि आप एनरोल कर सकते हो। लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। इस टेस्ट में एनरोल करने वाले बच्चों का दो एग्जाम होगा, फेज वन और फेज टू का एग्जाम, और ये क्लास एट से ट्वेल्व साइंस वाले बच्चे दे सकते हैं। इसमें आपका फेज वन का एग्जाम जो होगा वो सेवनटीन्थ को होगा और फेज टू का एग्जाम जो आपका होगा वो होगा आपका ट्वेंटी थ्री दिसंबर को। आपको मैं बता दूं कि इस टेस्ट में आप पार्ट लेके आप ये चेक कर सकते हो कि आप कहां स्टैंड कर रहे हो ऑल ओवर इंडिया में।
आप एक कॉम्पिटिटिव नेचर के साथ अपना एक बैलेंस बना सकते हो और आप ये देख सकते हो कि आपकी नॉलेज जो आपके पास ऑलरेडी है वो आप कितना अप्लाई कर पा रहे हो। डरो मत, ये जो आपका टेस्ट है ये पूरी पूरी तरह से cbse के करिकुलम के हिसाब से ही रहेगा, cbse के सिलेबस के हिसाब से ही रहेगा। और इसमें जो हमारे रैंक वन आएंगे बच्चे उनको गूगल मिनी मिलेगा गिफ्ट में, और साथ ही में जो रैंक टू से टेन आएंगे उनको अप टू नाइन्टी परसेंट तक का स्कॉलरशिप मिलेगा, जिससे कि आप अपनी फ्यूचर स्टडीज और करंट स्टडीज में अपने पापा मम्मी से बिना कोई ज़्यादा पैसे लिए अपनी पढ़ाई खुद से अफोर्ड कर पाओगे अप टू नाइन्टी परसेंट स्कॉलरशिप के साथ। ठीक है, सारी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है एनरोलमेंट की, फटाफट जाओ और अभी एनरोल कर लो in all India mock test और देखो कि तुम इस इंडिया में सारे बच्चों के अकॉर्डिंग कहाँ स्टैंड करते हो। इसमें नब्बे मिनट में आपको साठ क्वेश्चन का आंसर करना है और ये टोटली क्विज बेस्ड होगा। नाउ अब बात कर लेते हैं हम लोग कि फेज वन को कवर अप कैसे करेंगे, क्योंकि हमारे पास दो महीने और हमें वीडियो लेक्चर देखना है। सबसे पहली बात है कि अगर आप इस वीडियो को पंद्रह तारीख के अराउंड देख रहे हो तो you have forty five days in your hand. अब फोर्टी फाइव डेज में हम लोगों के पास जो नंबर ऑफ चैप्टर्स है, एक सब्जेक्ट से एवरेज फिफ्टीन चैप्टर्स है और हमारे तीन मेन सब्जेक्ट है, तो अल्टीमेटली अगर इस मेमोरेंडम से देखा जाए तो हमारे पास एक चैप्टर के लिए एक दिन है, क्योंकि टोटल फोर्टी फाइव चैप्टर्स होंगे। लेकिन ऐसे हम पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, हमारी पढ़ाई ये होगी कि हम लोग डेली बेसिस पे अपने तीनों मेन सब्जेक्ट को पढ़ना पड़ेगा। अब हमारे पास टाइम नहीं है। पहले हम लोग ये अफोर्ड कर सकते थे कि एक दिन में दो ही सब्जेक्ट पढ़े या एक दिन में एक ही सब्जेक्ट पढ़े, but right now we have to study at least two subject a day anyhow. ठीक है, तो आप तो दो से तीन सब्जेक्ट एक दिन में आप लगा रहे होगे, उस कारणवश आपका तीन दिन में अराउंड तीन चैप्टर कवर अप हो रहा होगा, जो कि अल्टीमेटली वही बात हुई। अगर आप एक दिन पे पर्टिकुलर पूरा दिन एक चैप्टर पे दोगे या आप तीन दिन में तीन चैप्टर को तीन भागों में करके पढ़ोगे, बात बिल्कुल बराबर होगा। जो 45 डेज का पैटर्न है बिल्कुल बराबर चलेगा। बस द थिंग इज कि आपको एक चैप्टर को आप पूरी तरीके से एक दिन में खत्म नहीं कर सकते हो, आप उसको तीन दिन में स्प्लिट कर रहे हो, तो एनी हाउ आप पहले दिन उसकी थ्योरी देख रहे हो, दूसरे दिन रिमेनिंग थ्योरी देख रहे हो, तीसरे दिन आपके उसके सिर्फ क्वेश्चन बना रहे हो तीन चार घंटे बैठ के, which will give you a lot of idea of that chapter. आप काफी लेंदी ब्रीफिंग में भी पढ़ सकते हो और क्वेश्चन के प्रैक्टिस के लिए भी आपके पास टाइम निकल जाएगा। तो एक चैप्टर को तीन दिन देना और हफ्ते में मंडे ट्यूसडे वेनसडे में एक चैप्टर कंप्लीट होना चाहिए हर सब्जेक्ट का, और थर्सडे फ्राइडे सैटरडे में दूसरा चैप्टर खत्म होना चाहिए हर एक सब्जेक्ट का। ये याद रखना। संडे के दिन आप लोगों का प्रॉपर रिवीजन चलना चाहिए। जो भी दो चैप्टर आपने पढ़े हैं उसके आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओगे और आप उसी के मेथड से रिवीजन करोगे। आप देखोगे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मेरे बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं। नहीं बनने का कारण जानोगे कि क्या मुझे इसका सॉल्यूशन नहीं आता था या मुझे क्वेश्चन ही नहीं समझ में आया। ये कारण आपको पता होना चाहिए। ये सारे कारण आप पता करोगे। संडे के दिन आपका total previous year question revision होगा और मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे आपका सिर्फ और सिर्फ थ्योरी, आपको वीडियोस देखने हैं, उसके अपनी नोट्स बनानी है और लास्ट दिन उसके थोड़े मोरे ncert क्वेश्चन लगाने हैं। ठीक है, वो भी इन टेक्स्ट और exercise that will be more than sufficient for you. ठीक है, देखो यार तुम्हें भी पता है कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं और ज़्यादातर क्वेश्चन जो है वो थ्योरी के अराउंड रिवॉल्व कर रहे हैं। तो हमारा मेन टारगेट आपसे बस यही है कि please stick to the theory, go deep down into the theory. अब बोलोगे भैया वीडियोस कहाँ से देखे, कहीं इधर उधर घूमने की जरूरत नहीं है, इसी चैनल के वीडियो सेक्शन में चल जाओ। इस ईयर में आपके लिए बहुत सारे फ्री क्रैश कोर्स बैच हम लोग यूट्यूब पर चला रहे हैं, चैनल के वीडियो सेक्शन में देख सकते हो। लाइव सेशन में आके एक एक चैप्टर हम लोग हमेशा आपके खत्म करा रहे हैं with previous year question and most expected question. अगर तुम्हें लगता है कि नहीं मुझे और ज़्यादा डिटेल और ज़्यादा मतलब अलग तरीके से पढ़ना है, मेरे को और ऑप्शंस चाहिए और वाइब नहीं मैच करी टीचर से, इसी चैनल के लास्ट ईयर के वीडियोस देख सकते हो। उन वीडियोस में हम लोगों ने हर चैप्टर का वन शॉट कराया है, जिसमें एक चैप्टर को तीन घंटे में कवर अप कराया गया by the top educators of India, literally the top educators of India. वहां से जाके तुम उसको पूरी तरीके से देख सकते हो, सारे क्वेश्चन कवर अप कर सकते हो। एक फायदा ये होगा कि सबसे बड़ी बात है, डेढ़ डेढ़ घंटे की वीडियो, मतलब तीन घंटे की वीडियो को डेढ़ डेढ़ घंटे करके दो दिन देख लोगे, नोट्स भी बना लोगे, क्वेश्चन भी हो जाएगी और तीसरे दिन ncert को आराम से कर सकते हो। तीन घंटे is more than sufficient to complete the NCERT in text example and exercise question which is going to come in this board exam, और इसकी हंड्रेड परसेंट चांसेस है। ठीक है, तो इसको बिल्कुल भी मत छोड़ना। लास्ट टू मंथ की स्ट्रेटजी मैंने आपसे शेयर करी है। अभी बस whatever you want to do you can do, but reality is that कि आपको अभी किसी भी तरीके से बस एक स्टार्ट करना है, आपको बस एक प्रोसीड करना है। अगर आप एक प्रोसीड कर देते हो that is more than enough for you to get on the mark. बस प्रोसीड कर दो, ठीक है। कमेंट सेक्शन में ये हो जाना चाहिए कि आई विल क्रैक इट भैया, ठीक है, आई विल क्रैक इट, ये मेरे को चाहिए नीचे कमेंट सेक्शन में भरा हुआ सभी बच्चों के द्वारा। तो चलो मिलते हैं ऐसी किसी बढ़िया वीडियो में, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लो। बहुत सारे वीडियोस आप लोगों के लिए, बहुत सारे सेशंस फ्री में यूट्यूब पे ही हम लोग करवा रहे हैं, उन सभी का फायदा उठाओ, ठीक है। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, bye bye, take care and peace, जय हिंद, वंदे मातरम।